तो जैसे कि अभी अब लोग देखी सकते होंगे कि रिस्तक ओपर टेस्टिंग के तोरान दिखा गया है के टेम डियू को 390 के एक निव जनरेशन बाला मॉडल को और अभी गेड़ मेना एसी निव बाले मॉडल की ही पावर अन्फीचर्स के बारे में कुछ निव निव पूरा देखना शुरू करते हैं वीडियो तो जैसे कि अभी अब लोग देखी सकते होंगे कि रिस्तक ओपर टेस्टिंग के दोरान चल रहा है के टीम डियू को 390 के एक निव जनरेशन बाला मॉडल और अभी के डेट में इसी निव जनरेशन बाले मॉडल के बारे में कु एक के पेरिमीटर फ्रेम देखने को मिलने बाला है और उसके हिस्सा सद इसी वीडियो गंदा जैसे कि देखी सकते होंगे इसी KTM Duke 390 के इसी निव जनरेशन बाले मॉडल के अंदर जो आपको डिस्क प्लेट जो देखने को मिल रहा है तो वो भी एक के निव डिस्क और पीछे के चके पर भी डिस्प्रेक वी ट्रेट इसे को आपको देखने को मिलेगा जो कॉंडरिंग अबिस बाला जारे कि यह जो KTM Duke 390 का जो निव जनरेशन बाला मॉडल है तो इसके अंदर हमें जो अभी मीटर कॉंसोल देखने को मिलने बाला है तो वो एक के पहले के मुकाबले थोरा सा इंप्रूब्ड एके मिटर कॉंसोल देखने को मिलेगा मतब TFT कलरफुल डिस्पेले वाला जिसके अंदर तो भी कुछ ऐसा ही बता जारे कि यह जो नेविगेशन और Bluetooth connectivity वाला जो फीचास है तो वो भी देखने को मिलने वाला है और उसके हिसासत और भी कई सार कुछ चीजे मतब यही अभी कुछ expect किया जा रहा है और उसके हिसासत इसी New Generation वाले Duke के भी अंदर आपको देखने को मिलेगा जो lights का setup तो वो भी पहले के तरह ही LED के अंदर आपको देखने को मिलने वाला है और उसके हिसासत अभी यह वीडियो के अंदर जैसे की देखी सकते होंगे कि इसी New Generation वाले Duke के अंदर आपको जो यह सामने हेड़ेट बाला जो पाठ है ना तो वो अभी थोरा सा एक ही New Shape का दिखाई दे रहा है मतब इसी वीडियो के अंदर और इसका लबा अभी के डिट में तो कुछ ऐसा ही बोला जारे कि इसी New Generation वाले 390 Duke के अंदर भी आपको जो यह इंचिन देखने को मिलेगा ना तो वो भी एक के DOAC वाला 4 valve single cylinder liquid engine देखने को मिलेगा जो कि 373 CC वाला है और इसके ही ससत ये वाला engine जो maximum power जो produce करेगा तो वो अभी कुछ ऐसा ही बोला जारे कि 43 BHP तर का आपको देखने को मिलने वाला है maximum power इसी वाले के ही इसी engine के अंदर और उसके ही ससत ये वाले engine के अदर आपको जो maximum drop देखने को मिलेगा तो वो है 37 mm बाकि तो इसी engine के अंदर आपको देखने को मिलेगा 6-speed का gearbox और उसके ही ससत अभी तो कुछ ऐसा भी बोला जारे कि इसी वाले इसी engine के अंदर आपको देखने को मिलेगा एसी stand, sweeper clutch का भी support और उसके ही ससत ये वाले बाइक के अंदर आपको देखने को मिलेगा सामने यूस्टी फोक्स और पीछे वाइड कलर का मोन शोक एबसॉरबर और बाकि तो इसी वाइक के अंदर आपको देखने को मिलेगा कुछे new-new और बहतरीन सा कुछी colors option मतलब बहुत सारा कुछी colors option जो कि सच में ही काफी जदा कमल का तो होने ही वाला है और उसके ही ससत ये जो bike है ना तो ये अभी के रिट में तो कुछ ऐसा ही बोला ज़रे कि इसी 2022 सल के अंदर अंदर इसे Indian market के अंदर launch हो सकता है और अगर delay भी होता है ना तो वो भी 2023 सल के ही शुरुवात में ही launch हो सकता है इस Indian market में तो ये वाला वीडियो आपको कैसे लागा ये comment में बोल देना अगर ये वीडियो आपको पसंद आयो तो please like share and subscribe करते हो जाना subscribe करने के लिए इसी रहे बोलता हूँ क्योंकि subscribe करने से आप नया ना वीडियो हर दिन देख सकते हो मेरे चैनल पर तो वीडियो देखने के लिए शुक्रिया फिर से मुलागा थो को दोबरा थैंक्यू गाईज